भारत सरकार ने प्याज और चावल के दामों को कंट्रोल करने के लिए कुछ समय पहले मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस की बंदिश लगा दी थी। इसे अब हटा दिया गया है। इससे प्याज और बासमती चावल के एक्सपोर्ट को बढ़ावा मिलेगा और किसानों को ज्यादा रेट मिल सकेगा। डीजीएफटी ने शुक्रवार को नोटिफिकेशन जारी करते हुए मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस हटाने का ऐलान किया। इसे तत्काल प्रभाव से हटा दिया गया है। केंद्र सरकार ने प्याज पर 550 डॉलर टन का मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस तय किया था। साथ ही बासमती चावल पर 950 डॉलर प्रति टन का न्यूनतम निर्यात मूल्य तय किया गया था। इससे कम रेट में विदेशों में प्याज और बासमती चावल नहीं भेजा जा सकता था। ऐसा घरेलू बाजार में प्याज की कीमतों को न बढ़ने देने के लिए किया गया था। लोकसभा चुनाव और उसके बाद मानसून की वजह से सरकार को आशंका थी कि प्याज की कीमतों में तेज उछाल आ सकता है। इसके चलते किसानों की पहुंच इंटरनेशनल मार्केट में नहीं रह गई थी। डीजीएफटी ने यह फैसला महाराष्ट्र और हरियाणा समेत अन्य राज्यों में होने जा रहे विधानसभा चुनाव के पहले लिया गया है। इस फैसले से किसान खुश हो सकते हैं। महाराष्ट्र में प्याज का उत्पादन बड़े पैमाने पर होता है। इससे पहले प्याज और बासमती चावल के एक्सपोर्ट पर बैन भी लगा दिया गया था। बैन हटाते समय सरकार ने मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस का अड़ंगा लगा दिया था। बासमती चावल पर पहले 1200 डॉलर मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस लगाया गया था। हरियाणा और पंजाब में बासमती चावल की कीमतें एक हजार रुपये प्रति क्विंटल तक घट गई हैं। इसके साथ ही सरकार ने गेहूं पर स्टॉक होल्डिंग लिमिट भी घटा दी है। अब ट्रेडर्स 2000 मीट्रिक टन गेहूं ही स्टॉक कर पाएंगे। पहले यह लिमिट 3000 मीट्रिक टन थी। इसके साथ ही बिस्किट और ब्रेड बनाने वाले अब कम लिमिट रख पाएंगे। गेहूं के रेट 2700 रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गए हैं। Bureau report, market times TV.